Hey my beautiful viewers, welcome to MT kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ कांडी फ़िश की फ्राई, जो बहुत ही मज़ेदार बनती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। चलिए सबसे पहले हम इसे किस तरह से क्लीन किया जाता है मैं आपको ये दिखा रही हूँ, देख लीजिए। और देखिए, देखने में कांडी मछली इस तरीके से रहती है, इसे हम इंग्लिश में गारफिश भी कहते हैं। और इसे किस तरीके से कट किया जाता है मैं आपको दिखा रही हूँ, अच्छे से देख लीजिए। और देखिए, हमने इसी तरीके से अच्छे से इसे क्लीन कर लेना है और ऊपर का मुंडी वाला हिस्सा है ना, उसे हम कट करके फेंक देंगे। और जो बीच का हिस्सा है हम इस तरीके से कट लगा लेंगे और अच्छे से क्लीन कर लेंगे। हमें यहाँ पे अच्छे से क्लीन कर लेना है। और देखिए, यहाँ पे अच्छे से क्लीन हो चुका है। जो दुम वाला हिस्सा है ना, यहाँ पे मैं कट कर रही हूँ, उसकी मैं आज यहाँ पे फ्राई नहीं बना रही हूँ, उसे हम करी में इस्तेमाल करेंगे, मतलब उसकी करी बनाएंगे, बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसलिए मैंने जो ऐसे हिस्से रहते हैं ना दुम वाले, उसे हम निकाल कर एक साइड में रख लेते हैं। और जो बीच का हिस्सा है उसका हम आज फ्राई करेंगे, इसलिए हमें इस तरीके से बीच में कट लगा लेना है। इस तरीके से कट लगाएंगे तो फ्राई बहुत ही मज़ेदार बनती है, इसलिए आप भी ज़रूर इस तरीके से ही कट कर लें। इस तरीके से कट करेंगे तो मसाला बहुत ही अच्छे से लग जाता है, इसलिए आप भी इसी तरीके से कट लगा लें। और दो से तीन बार मैंने नमक डालकर अच्छे से इस मछली को धो लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से क्लीन भी हो चुकी है। और देखिए यहाँ पे बीस उतने पीसेस हो चुके हैं कांडी के। एक एक करके मैं यहाँ पे एक कटोरे में डालते जा रही हूँ। देखिए इतनी मछलियों के लिए कितना मसाला चाहिए मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पे ले रही हूँ मैं नमक, आप अपने स्वाद अनुसार लीजिए। मैंने यहाँ पे एक टेबल स्पून उतना लिया है और हाफ टेबल स्पून उतना हल्दी का पाउडर, दो टेबल स्पून उतना लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून उतना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे कलर भी बहुत बढ़िया से आ जाता है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा लगता है। और हाफ टेबल स्पून उतना लहसुन का पेस्ट, एक नींबू का रस बीज के बिना। और इन सब चीज़ों को अच्छे से हम हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे। पूरा मसाला अच्छे से लग जाए मछलियों को, इस तरीके से हम यहाँ पे मिक्स कर लेना है। और देखिए यहाँ पे मसाला अच्छे से लग चुका है। और इसी में ही मैं ऐड करने जा रही हूँ दो टेबल स्पून उतना कॉर्नफ्लावर। और कॉर्नफ्लावर डालकर फिर से एक बार हम अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे और इसे आधे घंटे के लिए ढक कर रख देंगे, क्योंकि मसाला अच्छे से लग जाए इसलिए।
और देखिए यहाँ पे लकड़ियों को अच्छे से आग भी लग चुकी है और इसके ऊपर ही मैं यहाँ पे तवा रख रही हूँ। और तवे के ऊपर मैं आज यहाँ पे कोकोनट ऑयल, नारियल का तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि नारियल के तेल में अगर फ्राई करेंगे तो फ़िश को बहुत ही मज़ेदार सा टेस्ट आ जाता है। इसलिए आपके घर में भी नारियल का तेल हो तो ज़रूर इसमें ही फ्राई करें मछली को, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाता है। इसलिए मैंने यहाँ पे इतना सा तेल ले लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और यहाँ पे तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। एक एक करके मैं यहाँ पे मछली को डालते जा रही हूँ और अच्छे से यहाँ पे हम एक साइड में फ्राई कर लेंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक हम एक साइड में फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं और एक साइड में भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे हम पलटकर दूसरी साइड में भी इसी तरीके से दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। और देखिए यहाँ पे मछली दो साइड में भी अच्छे से पक चुकी है और यहाँ पे खाने के लिए भी रेडी हो चुकी है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें क्योंकि ये बहुत ही मज़ेदार बनती है। अगर आपको मेरी बनाई हुई कांडी फ़िश की फ्राई अच्छी लगी हो तो mt kitchen चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट कर देना और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना क्योंकि ऐसे बढ़िया बढ़िया वीडियोस आपके पास जल्द से जल्द पहुंच सकें।